अर्दास की महता एक दिन उज्जेन शहर के रहने वाले एक सिख बशन बल दास ने गुरुजी के आगे प्राप्तना की कि सचे पाच्छा मुझे धन की बख्षिश करो मेरे घर बड़ी गरीबी है सद्गुरु जी ने तर्माया कि भाई सिख को हर काजे के प्यारम के समय कड़ा प्रसाद करके उसे पवित्र चोंकी पर रखकर उपर साफ कपड़े से ढखकर पास बैचकर पूरी पवित्रता से जपुजी साहित का पाच करना या करवाना चाहिए इसके पश्चात काजे की सफरता के लिए खड़े होकर हाठ जोड़कर नम्रिता से अरदास करनी अत्वा करवानी चाहिए फिर जो भी काजे होगा अवर्शिसिद होगा घर जाकर दी तुम इस तरह के ही अरदास करवाना तेरे घर बहुत धन और सुख संपदा की बखशिश होगी हे बशनबर दास हर एक सिक्की यह अरदास होनी चाहिए बशनबर दास ने कहा गुरुजी महलों और दुशालों में रहते अत्वा अती करीबी के समय पर हालात में आपजी के चंडों का भरोसा मेरे होदे में जो कात्यों बना रहे मेरा मन सिखी भरोसे से ना डोले